हाई गाईज, आज का हमारा method है clear method, this method is used to delete all the elements of the list यहने कि element, लिस्ट में जितनी भी element है सभी को delete करना है तो आप clear method का use करेंगे सिर्फ लिखना है list का नाम और dot clear और सारे के सारे का काम तमाम code मैंने पहले से लिखा यह हमारा list है 10, 5, 90, 10, 30 जिसमें elements हैं इसको हम लोग change करके करते हैं before clear और यह हमारा हो गया after clear so before clear हमारा जो element मौज़द है वह हमें दिखाई देगा लेकि clear करने के बाद यहने की a को हम लोग clear कर रहें इसका मतलब क्या कि इसके जितने भी element है सारे को delete करने का order दे रहे है delete होने के बाद बचे का क्या ठेंगा तो वह हमें दिखाई देगा save किया इसको मैंने save करने के बाद so run करें देखिए before clear हमारे पास यह सारे element थे हैं but after clear हमारे पास कुछ भी नहीं और just because हमारे पास कुछ भी नहीं है इसलिए for loop से भी हमें कुछ भी दिखाई नहीं दिया यानि कि इसका यहां होना न होना कोई माहिने नहीं रखता है so यह था हमारा clear method thanks for watching